हेलो गाइस तो आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ क्लास नाइन्थ के PHYSICS का जो चैप्टर वन है मोशन, उसके बहुत ही ज़्यादा IMPORTANT NOTES। मैंने आपके लिए नोट्स खुद प्रिपेयर किए हैं और ये बहुत ही अच्छे नोट्स, अगर आप इसको भी पढ़ के जाएंगे तो आपके डेफिनेटली बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर में पहले हम डिस्कस करेंगे two words, rest and motion. तो रेस्ट एंड मोशन होते क्या है पहले ये समझेंगे, फिर ही हम आगे बढ़ेंगे। रेस्ट होता है जब भी एक बॉडी रेस्ट में तब कहलाएगी जब पोजीशन जो है वो चेंज नहीं होगी। ठीक है, जो पोजीशन चेंज नहीं होगी with respect to a reference point. मतलब कि अगर आप यहाँ खड़े हैं, यानी ये ए पॉइंट है और ये एक बी पॉइंट है, यहाँ से आप यहाँ जा रहे हैं तो आपने तो मूव किया, तो ये कुछ और कहलाएगा जिसको मैं आपको बाद में बताऊंगी। इसमें जो हमारा ए है वो एक रेफरेंस पॉइंट है और जो बी है वो भी एक रेफरेंस पॉइंट है। अगर हम ए से ए पे ही खड़े रहे और अगर हम बी पे हैं और बी पे ही खड़े रहे, अपनी पोजीशन ना चेंज करें, तो हम उसे कहेंगे रेस्ट, यानी एक तरह से सोना, यानी हिलना नहीं। ठीक है, और अगर मैं कहूँ मोशन, तो मोशन होता है जब भी हमारी बॉडी चेंज होती है, यानी जब भी उसकी पोजीशन चेंज होती है with respect to a reference point. मतलब कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जा रही है कोई भी बॉडी पोजीशन चेंज करके, तो हम उसे बोलेंगे मोशन। ठीक है, अब हम करते हैं टाइप्स ऑफ मोशन। जो मोशन है वो बहुत टाइप्स के है, बट मैंने only four types of motion लिखे हैं, linear, rotational, circular, circular and vibratory. ठीक है, अब हम करते हैं फिजिकल क्वांटिटीज़, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। फिजिकल क्वांटिटीज़ जो हैं वो टू टाइप्स की होती हैं, एक होता है स्केलर क्वांटिटी और दूसरा होता है वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, स्केलर क्वांटिटी क्या होता है बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। क्वांटी ऐसी क्वांटिटी होती है जो डिपेंड करती है मैग्नीट्यूड पे, बस मैग्नीट्यूड पे ही और किसी पे नहीं, डायरेक्शन पे बिल्कुल नहीं करती है। ठीक है, सिर्फ मैग्नीट्यूड पे करती है, उसको हम कहेंगे स्केलर। ठीक है, एग्जाम्पल क्या है, मास, टेम्परेचर, टाइम, एटसेट्रा। ठीक है, और अगर मैं बात करूँ वेक्टर क्वांटिटी की, तो उसमें बस एक चीज़ और एडिशन हो जाती है कि डायरेक्शन, ये दोनों चीज़ पे डिपेंड करती है, मैग्नीट्यूड पे भी और डायरेक्शन पे भी। अब मैग्नीट्यूड क्या होता है, कोई डिग्री की बात कर रही हूँ मैं, कोई नंबर की बात कर रही हूँ, और डायरेक्शन क्या होता है, अगर मैं लेफ्ट राइट की बात कर रही हूँ। ठीक है, तो स्केलर में सिर्फ मैग्नीट्यूड और वेक्टर में magnitude and direction. Okay, vector का एग्जाम्पल क्या है, इसके एग्जाम्पल होते हैं फोर्स, पोजीशन, एटसेट्रा, डिस्प्लेसमेंट भी ले सकते हैं। ठीक है, ओके, अब हम बात करते हैं डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये दोनों, मेनली यही है इस चैप्टर की जान, है ना। तो आइए इसको भी पढ़ते हैं। अब डिस्टेंस क्या होता है पहले हम वो देखेंगे, ठीक है। देखिए सर, डिस्टेंस क्या है कि is the length of a path travelled. Simple, जो भी हम जितना जितनी लेंथ हम ट्रैवल कर रहे हैं, जितना हम चल रहे हैं इस पाथ पे, उसको हम कहते हैं डिस्टेंस, ठीक है। अगर आप 48 किलोमीटर्स चले हैं तो वो आपका क्या है, डिस्टेंस है। यानी आप यहाँ से इधर गए हैं तो वो एक डिस्टेंस हुआ, क्योंकि आपने इतनी लेंथ ट्रैवल करी। और सपोज कीजिए कि ये जो लेंथ थी ये है 5 किलोमीटर, ठीक है। अब डिस्टेंस तो किलोमीटर में होता है इसलिए, ठीक है, ओके। और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट होता है एक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, बहुत ही छोटा डिस्टेंस, यानी हम कहते हैं ना कि शॉर्टकट ले लो, उसको कहते हैं डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। और ये किसमें होता है? Between initial position and final. मतलब देखिए, एक यहाँ पे है स्पॉट और एक यहाँ पे है, ठीक है। मैं यहाँ से यहाँ जाती हूँ, फिर यहाँ जाती हूँ और फिर यहाँ से यहाँ आती हूँ, ठीक है। ऐसा हमारे स्कूल में होता है ना, आपको पता ही है कि अगर कोई बच्चा क्या करता है कि अगर उसे बाथरूम से क्लास में आना होता है तो वो इतने सारे चक्कर लगा के आता है, है ना। तो वही यहाँ की बात हो रही है कि डिस्प्लेसमेंट में क्या है, इनिशियल पोजीशन, मतलब इसी तरीके से अगर हम जाते हैं तो क्या होता है, इसमें जो शॉर्टकट डिस्टेंस क्या हो सकता था, ये हो सकता था अगर मैं सीधा जाती तो, ठीक है। दोबारा मैं ड्रॉ करती हूँ, वन मिनट, इधर ड्रॉ करती हूँ, ठीक है। देखिए इधर एक ये पॉइंट है और एक ये पॉइंट है, ठीक है। इस पॉइंट का नाम है ए और इस पॉइंट का नाम है बी। मैं यहाँ से पहले यहाँ जाती हूँ, फिर यहाँ से वापस यहाँ आके यहाँ जाती हूँ, ठीक है। और मैंने इतना बड़ा रास्ता जो किया, इसको हम बोलेंगे डिस्टेंस। क्यों? क्योंकि इसमें मैं जितना भी यहाँ से ये सब ट्रैवल कर रही हूँ, इसको बोलेंगे डिस्टेंस पूरा यहाँ तक, ठीक है। और इसमें जितनी भी लेंथ होगी इक्वल्स टू डिस्टेंस होगी। बट अगर मैं यहाँ इस बी पॉइंट से डायरेक्ट इस ए पॉइंट पे यहाँ इस ऐसे स्ट्रेट ट्रैवल करती तो ये मेरी कौन सी थी, एक सॉरी क्या हो गया, वन मिनट गाइस। हाँ जी, देखिए अगर मैं इस पॉइंट से यहाँ डायरेक्ट सीधा एक ट्रैवल करती तो वो मेरा क्या होता, डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि ये मेरा इनिशियल पॉइंट है और ये मेरा फाइनल है। तो इनिशियल मीन्स स्टार्टिंग, तो स्टार्टिंग से फाइनल तक आना इस डिस्प्लेसमेंट यानी शॉर्टेस्ट। और डिस्टेंस क्या होता है, ऐसे ऐसे जाके इतना बड़ा रास्ता जाना, ठीक है। ओके, डिस्टेंस हमारी स्केलर है, यानी इसमें से मैग्नीट्यूड होता है, और डिस्प्लेसमेंट जो है वो हमारा वेक्टर है, इसमें मैग्नीट्यूड और डिस्टेंस दोनों होता है। डिस्टेंस जो है वो हमेशा पॉजिटिव ही आएगा, ऑफ कोर्स है, नेगेटिव हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर ये नेगेटिव हुआ तो कोई रास्ता आपने ट्रैवल ही नहीं किया, और जब ट्रैवल ही नहीं किया तो वो डिस्टेंस नहीं, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। एक और चीज़ कि जो डिस्टेंस है वो हमेशा ज़ीरो नहीं होता है, कभी भी नहीं हो सकता है डिस्टेंस, क्योंकि अगर आपने ट्रैवल ही नहीं किया है तो वो डिस्टेंस क्या, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट जो है वो ज़ीरो हो सकता है, क्योंकि अगर हम यहाँ से यहाँ जा रहे हैं और फिर वापस यहाँ आ रहे हैं तो ज़ीरो होगा, ठीक है। और इसका यूनिट भी मीटर होता है और डिस्प्लेसमेंट दोनों का ही यूनिट मीटर होता है, ठीक है। ओके, अब हम करते हैं यूनिफॉर्म एंड नॉन यूनिफॉर्म। बहुत ही ज़्यादा फिर से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसमें यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है कि अगर बॉडी जो है वो ट्रैवल करती है इक्वल डिस्टेंस, इक्वल डिस्टेंस और वो भी इक्वल टाइम में, उसको बोल देंगे यूनिफॉर्म। अब कैसे देखिए इधर एक एग्जांपल लेते हैं कि जो ट्रेन है वो रन कर रही है स्पीड 90 किलोमीटर पर आवर, मतलब 90 किलोमीटर ट्रैवल करती है वन आवर में। तो अगर मैं इसका डबल कर दूँ यानी 180 कर दूँ तो टाइम का भी डबल यानी टू आवर, ठीक है। फिर अगर मैं 180 का भी क्या कर देती हूँ, फिर से 90 हम और चल लेते हैं 180 में भी, तो वो 270 हो जाएगा, यानी इसमें भी एक आर, क्योंकि अभी भी एक एक आर लग रहा है हमें। फिर अगर मैं 270 में फिर से कुछ 90 ऐड कर दूँ तो आएगा 450, जो कि मेरा हो गया फोर आवर. तो देखिए अब क्या हुआ, हर एक एक घंटे बढ़ रहा है, है ना। तो इक्वल टाइम है कि वन आवर, ठीक है, और इक्वल डिस्टेंस ही हो रहा है। इक्वल डिस्टेंस क्या, इधर भी प्लस नाइन्टी हुआ है, ठीक है, फिर वन एटी में भी प्लस नाइन्टी और टू सेवेंटी में भी प्लस नाइन्टी, तो इसलिए equal distance equal time is uniform motion, ठीक है। अच्छा, इसका ग्राफ कैसे होता है देखिए इधर, ये ग्राफ है, ये स्ट्रेट लाइन, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, अगर बॉडी अनइक्वल डिस्टेंस, सॉरी एक सेकेंड, हाँ, अनइक्वल डिस्टेंस ट्रैवल करती है in equal interval of time में, उसको हम बोलते हैं नॉन यूनिफॉर्म। अच्छा, इसका एग्जांपल हम ले सकते हैं कि अगर देखिए इधर क्या हो रहा है, 40 किलोमीटर की स्पीड से एक घंटा वो लगाती है एक कार, ठीक है, फिर उसे दो घंटे लग जाते हैं 65 किलोमीटर ट्रैवल करने में, और फिर 115 किलोमीटर में वो तीन आवर लगा देती है, ठीक है, एक कार। तो देखिए टाइम तो इक्वल है, हर एक एक घंटा एक एक आवर ही लग रहा है, बट क्या टाइम में कोई इक्वल है, वो डिस्टेंस में कोई इक्वल है? नहीं। जो हमने इसमें पढ़ा था उसमें तो क्या था, नाइन्टी नाइन्टी ऐड हो रहा था, तो डिस्टेंस इक्वल था और टाइम तो है ही वन आवर इक्वल, बट यहाँ पे डिस्टेंस इक्वल नहीं है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि एक नॉन यूनिफॉर्म मोशन है। और इसका ग्राफ कैसे होता है, पैराबोला, ठीक है।
ओके, अब हम करते हैं स्पीड। स्पीड क्या होता है कि जब भी एक बॉडी ट्रैवल करती है डिस्टेंस पर यूनिट टाइम, उसको हम बोलते हैं स्पीड। अब इसका फॉर्मूला से भी हम इसकी डेफिनेशन बना सकते हैं। कैसे, देखिए, स्पीड जिसको हम डिनोट करते हैं वी से, और डिस्टेंस होता है एस, और टाइम तो टी, तो v equals to S by T, यानी speed equals to distance by time. और इसी फॉर्मूले से हम कह सकते हैं कि distance travel by an object in unit time, उसको हम कहेंगे स्पीड। ठीक है, अच्छा, इसकी यूनिट याद रखिएगा metre per second it its SI unit. ठीक है, इस ये कौन सी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, यानी सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है। और इसमें क्या है कि, अ, जो स्पीड है हमारी, कि, हम कितने ट्रैवल में, अ, कितना टाइम में ट्रैवल कर रहे हैं, वो कौन, अ, करता है, स्पीडोमीटर। वन मार्क में आ सकते हैं एमसीक्यू में, इसे ध्यान से देखिए। स्पीड जो है वो मेजर होती है स्पीडोमीटर से, और जो डिस्टेंस, अ, डिस्टेंस है वो ट्रैवल जो है वो मेजर किया जाता है ऑडोमीटर से। दोनों में डिफरेंस याद रखिए, स्पीड यानी स्पीडोमीटर और डिस्टेंस यानी ओडोमीटर। अब जो स्पीड है वो थ्री टाइप्स के होते हैं, देखिए इधर, अ, uniform speed, non uniform speed, average speed. ठीक है, एवरेज स्पीड क्या होती है पहले हम ये देखेंगे, क्योंकि यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म मोशन हमने देख लिया, और उसी तरीके से यूनिफॉर्म स्पीड और नॉन यूनिफॉर्म स्पीड दोनों सेम है। तो हम देखेंगे एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड होता है हमारा, वन मिनट गाइस जी, अ, वह एवरेज स्पीड जो है वो होता है कि जब भी नॉन यूनिफॉर्म मोशन में जो बॉडी है, अगर हम उसकी जो टोटल डिस्टेंस जिस बॉडी ने ट्रैवल किया है उसको डिवाइड कर दे टोटल टाइम। जैसे कि देखिए यहाँ पे एक ये लेते हैं सिक्सटी फाइव किलोमीटर, यानी टोटल डिस्टेंस नहीं, अ, अच्छा अगर हम इसको ऐड कर दें, अ, फोर्टी प्लस सिक्सटी फाइव कितना हो जाएगा हमारा, अ, वन ज़ीरो फाइव। ठीक है, फिर उसमें वन वन फाइव भी अगर मैं ऐड कर दूँ तो आ जाएगा, अ, टू ट्वेंटी। ठीक है, तो टोटल डिस्टेंस कितना हुआ हमारा टू ट्वेंटी। ठीक है, और टोटल टाइम कितना हुआ कि three, uh, plus, uh, two is five and plus one is six. तो ठीक है, अगर मैं इसको डिवाइड कर दूँ अब तो मेरी आ जाएगी एवरेज स्पीड इस कार की। ठीक है, ओके, और फॉर्मूला वही है v equals to S by T, यानी total distance upon total time. Okay, अब हम देखते हैं वेलोसिटी। वेलोसिटी का भी हम डिस्क्राइब सेम करते हैं v से ही, और उसका फॉर्मूला भी सेम है, बस डिस्टेंस की जगह इसमें जो हमारा डिस्टेंस बाय टाइम होता था, यानी एस बाय टी, इसकी जगह हम डी यानी जो डिस्टेंस था उसकी जगह अब हम क्या लगाएंगे, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट को हम एस से ही लिखते हैं और नीचे टाइम, ठीक है। ओके, एक्सीलरेशन क्या होता है? एक्सीलरेशन होता है rate of change of velocity. Rate यानी नीचे टाइम है, ठीक है, इतना याद रखिए। फिर क्या बोला, चेंज ऑफ वेलोसिटी। अब देखिए वेलोसिटी चेंज होती है, कब होती है? जब फाइनल और इनिशियल हमारे पास होते हैं। अब फाइनल इनिशियल क्या होता है? फाइनल मीन्स जहाँ ख़त्म हुआ है, इनिशियल यानी जहाँ स्टार्ट हुआ है। तो एक्सीलरेशन क्या होता है? Rate of change of velocity, जिस रेट से वेलोसिटी चेंज हो रही है, यानी कितनी देर में हम फाइनल पोजीशन, सॉरी एक सेकेंड, टाइम में हम फाइनल पोजीशन यानी v और इनिशियल यानी u, तो कितने फाइनल पोजीशन में, uh, कितना टाइम में हम फाइनल से, इनिशियल से फाइनल जाते हैं, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला एक बार आप इधर भी देख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। अब देखिए एक्सीलरेशन यानी a final means v and initial velocity means u, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूला क्या बना, a equals to v minus u। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा ये आया था कि a equals to, uh, क्या हो जाता है, वन मिनट गाइस, हमारा ये आया था कि a equals to v minus u, उसमें हम क्या करेंगे, जो यहाँ पे ये t है ये हम इधर ले जाएंगे, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या आएगा a t equals to v minus u, और फिर जो ये v है इसको हम इधर ले आएंगे और ये हो जाएगा u plus A T, ठीक है। ओके, ये फॉर्मूला था एक्सेलरेशन का। इसको हम किससे लिखते हैं, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से, ये ध्यान रखिए। स्पीड में सिर्फ सेकंड होता है, एक्सेलरेशन में सेकंड स्क्वायर होता है, ठीक है। ये वेक्टर क्वांटिटी है, ये स्केलर नहीं है। ओके, एक्सेलरेशन पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है। पॉजिटिव को हम पॉजिटिव बोलते हैं और जो नेगेटिव है यानी वो अपोजिट डायरेक्शन में है, है ना। क्यों? देखिए अगर इधर जो इधर पॉजिटिव है इधर नेगेटिव, तो इसके अपोजिट ही तो है, तो इसलिए <clears throat> जो नेगेटिव होता है हम उसको क्या बोलेंगे, negative acceleration is also named as retardation और डी एक्सीलरेशन, ठीक है। ओके, अब बात करते हैं हम यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन की और नॉन यूनिफॉर्म। वही चीज़ है, यूनिफॉर्म में इक्वल डिस्टेंस इक्वल टाइम और नॉन यूनिफॉर्म में क्या है, unequal distance in equal time, ठीक है। ओके, अब हम करते हैं कुछ ग्राफ, उसके बाद हम हमारे कुछ एक्स्ट्रा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आते ही आते हैं और वो आपको ज़रूर करने हैं, ठीक है। पहला ग्राफ है डिस्टेंस टाइम ग्राफ का यूनिफॉर्म स्पीड से, ठीक है। तो देखिए इधर जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ है यूनिफॉर्म स्पीड का, उसमें इधर डिस्टेंस होता है, इधर टाइम, और ये लाइन स्ट्रेट जा रही है मतलब यूनिफॉर्म स्पीड है, ठीक है। इधर देखिए, इधर डिस्टेंस, ये टाइम और ये पैराबोला शेप यानी नॉन यूनिफॉर्म मोशन है। और ये वाला जो डायग्राम है इसमें इधर डिस्टेंस है, इधर टाइम होता है और उसके ऊपर एक स्ट्रेट सी ऐसी लाइन होती है जिसको हम बोलते हैं एक्स एक्सिस, ठीक है। ये स्ट्रेट लाइन जो है ये पैरेलल होती है हमारे टाइम लाइन के, ठीक है। ओके, अब हम करते हैं वेलोसिटी के। वेलोसिटी के कुल दो ही हैं, जिसमें पहला हमारा ये है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन यानी स्ट्रेट क्योंकि यूनिफॉर्म है, और नॉन यूनिफॉर्म यानी आप ऐसे ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, यानी ये वन मिनट, ये हमारा इनिशियल और ये हमारा फाइनल, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ से यहाँ से जो हो गया वो होगा हमारा नॉन यूनिफॉर्म। और अगर मैं इसे यहाँ से स्ट्रेट जाती हूँ तो ये होता डिस्प्लेसमेंट, बट मैं कहाँ से गई हूँ, इधर से फिर ऊपर फिर नीचे, इस तरह से यानी फ्लक्चुएट होके गई हूँ, तो इसको हम बोलते हैं डिस्टेंस, ठीक है। तो गाइस अब मैं आपको बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कर रही हूँ, तो प्लीज़ उसको कर लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये अक्सर एग्ज़ाम में आए ही हैं, हर साल पेपर में ये क्वेश्चन होते ही हैं। और अगर एग्ज़ाम में नहीं आए तो आपके जो पीरियोडिकल्स होते हैं उसमें आएगा, आपके जो मैम टेस्ट देती हैं क्लास में उसमें आ सकता है, या फिर आपके जो एग्ज़ाम होने वाले हैं अब फाइनल उसमें ज़रूर आएंगे, तो इसको ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए डिस्टिंग्विश करना है between uniform and non uniform motion, कितना ईजी है। हर एक में आप तीन तीन पॉइंट्स आराम से लिख के आ सकते हैं। पहले तो आप लिख दीजिए कि इक्वल डिस्टेंस, इक्वल अनइक्वल, फिर इक्वल टाइम, इक्वल टाइम, फिर आप इसका एक एग्जाम्पल लिख सकते हैं, जैसे मैंने आपको दो एग्जाम्पल दिए थे। आप इस पीडीएफ, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगी। और आपको मैं ये पीडीएफ कहाँ दूंगी वो भी आपको मैं बता देती हूँ। मेरी Instagram ID at the rate Sneha two zero zero five six पर मैं आपको ये जो पीडीएफ है ये आपको प्रोवाइड करूँगी। आप मुझे उस पर डीएम यानी मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब पे जो मेरा चैनल है उस पर पीडीएफ मेरे से अप जो है वो नहीं आती है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप मुझसे Instagram ID at the rate Sneha two zero zero five six पर डीएम करके ले सकते हैं, ठीक है। और इन क्वेश्चन के आंसर हम थोड़ा बहुत अभी डिस्कस कर लेते हैं, बट अगर आपको चाहिए तो मैं आप मुझे Instagram पे बता सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन वन में जो हमें डिस्क्राइब डिस्टिंग्विश करना था उसमें दो पॉइंट तो ये हो जाएंगे, इक्वल डिस्टेंस, अनइक्वल टाइम वगैरह ये सब, ठीक है। और एक एग्जाम्पल दे सकते हैं और इनका ग्राफ ड्रॉ ज़रूर करके आइएगा। तो हो गए तीन पॉइंट्स, ठीक है। देखिए एग्जाम्पल आप ये वाला दे सकते हैं, एक ये वाला और एक ये जो मैंने आपको दिखाया था, ठीक है। और फिर इसके बाद ग्राफ जो है वो ये दो हैं हमारे पास, या आप ड्रॉ करके आ सकते हैं, ठीक है। और फिर इनके डेफिनेशन तीन पॉइंट आराम से मिल जाएंगे, ठीक है। देन क्वेश्चन टू में क्या है कि name the quantity which represent the rate of change of velocity. ऐसी कौन सी क्वांटिटी है जो rate of quantity of change of velocity describe करती है। अभी हमने पढ़ा एक्सीलरेशन, है ना। देखिए इधर the rate of change of velocity is termed as acceleration, but उसकी क्वांटिटी बतानी है, हमें नाम नहीं बताना। यानी नाम तो हमें पता है कि वो एक्सीलरेशन है, बट उसकी क्वांटिटी क्या है, वेक्टर। तो आपको ये लिख के आना है इसके आंसर में कि वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। अब what happens to speed, velocity and acceleration when an object move करता है सर्कल की यूनिफॉर्म स्पीड में। एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये मैं आपको अपनी Instagram आईडी पे प्रोवाइड कर दूंगी, आप मेरे से पूछ सकते हो, और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उस पर भी पूछ लीजिएगा। मैं दोबारा बताती हूँ, मेरी Instagram आईडी है at the rate Sneha two zero zero five six, ठीक है। क्वेश्चन थ्री में पूछा है कि क्या होता है कि अगर हम इस सर्कुलर यूनिफॉर्म स्पीड से जाएं, हमारी स्पीड, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन को क्या होगा, ठीक है। And what does the slope of distance time graph represent. Guys ये वाला क्वेश्चन तो पक्का आने वाला है, और इसी की तरह एक वेलोसिटी टाइम ग्राफ वाला भी, ठीक है। आपको लिख के आना है डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है वो डिस्क्राइब करता है यूनिफॉर्म स्पीड को, और यूनिफॉर्म नहीं लिखना क्योंकि नॉन यूनिफॉर्म को भी करता है ना, बट आपकी मर्जी, आप लिख के आना चाहते हो लिख सकते हैं, बट लिखिएगा तो आप स्पीड ही डिस्टेंस टाइम ग्राफ में, और अगर आता है वेलोसिटी टाइम में तो आप क्या लिखेंगे, एक्सीलरेशन। अब क्यों, इसके पीछे भी एक रीज़न है, क्योंकि देखिए डिस्टेंस टाइम का बताती हूँ, स्पीड किसके इक्वल होती है, डिस्टेंस बाय टाइम के, है ना, यानी v equals to S by T के, तो इसलिए ये स्पीड की होगी डिस्टेंस बाय टाइम। और जो हमारा वेलोसिटी टाइम ग्राफ है वो एक्सेलरेशन के क्यों होगा, वो इसलिए क्योंकि v minus u by t equals to a, तो जो v है वो equals to u plus a t होता है, इसलिए जो हमारा एक्सेलरेशन है वो इन दोनों के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको करा दिया। बस क्वेश्चन थ्री आप मेरे से Instagram आईडी पे मांग सकते हैं, एंड पीडीएफ चाहिए तो ज़रूर बताइएगा। तो गाइज ये चैप्टर हमारा फिनिश होता है। अगर आपको कोई भी डाउट है let me know in comment section on और माय ऑन Instagram आईडी। और अगर आपको अब नेक्स्ट किस वीडियो पे चाहिए आपके नोट्स, आप मुझे वो कमेंट्स में वो भी बता सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, आपको समझ आया हो तो प्लीज़।